soul land 2 के लेटेस्ट प्लॉट में टांग वू टोंग ने पहली बार ब्राइट गॉडेस बटरफ्लाई की सोल स्किल का उपयोग किया। टांग वुटोंग ने फ्रेशमैन असेसमेंट में स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ का शो ऑफ किया। उसने अपनी first soul skill winged wing knife का यूज करके उसने अपने टीन अपोनेंट को हराया। इसे यह देखा जा सकता है कि तांग वू टोंग कितनी पावरफुल है, लेकिन यह इतनी पावरफुल तांग वू टोंग है कि उसके पास नाइन्थ सोल टेक्निक भी है। यह नाइन्थ सोल स्किल सीधे किंग ऑफ गॉड किंग को युद्ध में अपोनेंट के खिलाफ लड़ने के लिए बुलाती है। एक गॉड किंग डुलुओ मेनलैंड में आए और किसी से फाइट करें, यहाँ तक कि एक पावरफुल स्पिरिट मास्टर भी गॉड किंग के हमले को नहीं रोक सकता। इस स्किल को डोरो महाद्वीप पर सबसे पावरफुल सोल स्किल कहा जा सकता है। Tang Wu Tong king of god Tang San की बेटी के रूप में इस डुलुओ मेनलैंड की दुनिया में रह रही है। वह एक छोटी प्रिंसेस है जिसे देवताओं ने बिगाड़ दिया था। स्वाभाविक रूप से फिर वह डोरो महाद्वीप में उतरी। इसके लिए तांगसन ने भी तैयारी कर राखी थी, यहाँ तक कि टांग वुटोंग की मार्शल आर्ट तांग सैन द्वारा की गई थी। टांग वुटोंग के डोरो महाद्वीप में आने के बाद भगवान के राजा तांग सैन ने तांग वुटोंग के शरीर में अपना ट्राइडेंट मार्क छोड़ा, जो कि तांग वुटोंग के पास एक powerful sea god martial art रूप में है। लेकिन तांग सैन के बाद वुटोंग डोरो महाद्वीप में आए, लेकिन तांग सैन ने टांग वुटोंग की कॉन्शियसनेस को दो भागों में विभाजित कर दिया, आधा हिस्सा वांगडोंग में और दूसरा आधा consciousness emperor Rui three eyes golden beast में डाल दिया। यह भी दयनीय हुओ युहाओ है, क्योंकि वांगडोंग और वांग क्यूईर इन दोनों ने भी एक ही समय में हुओ युहाओ को पसंद किया। असल में मैं आपको बता दूं कि Wang Qiu'er three eyes golden beast है, जो कि ह्यूमन फॉर्म में है, जो कि ऑल्सो तांगसन की वजह से है, जो कि हुआ युहाओ को पसंद करता है। लेकिन घटना के बाद वांग क्यूईर ने हुओ युहाओ के लिए खुद को सैक्रिफाइस कर दिया, जिसे निकलने वाली सोल और पावर्स मूल वांग डोंग के शरीर में वापस आ गई। केवल इसके एकीकरण ने तांग वू टोंग की आइडेंटिटी को वापस कर दिया है, जिसके बाद फाइनली वांग डोंग को पता चल जाता है कि वह ही तांगसन की बेटी टांग वुटोंग है। दुलियो मेनलैंड में तांग वुटोंग की मार्शल आर्ट होती रही और एक ब्राइट ब्राइट गॉड बटरफ्लाई में इवॉल्व हो गई। यह तांग वुटोंग की स्ट्रेंथ को और अधिक पावरफुल बनती है जब तांग वुटोंग के टाइटल डुलियो में प्रमोट होगी। उसकी नाइन्थ सोल स्किल सबसे मजबूत सम्मन स्किल है। गॉड्स के गॉड्स को बुलाना मतलब उसके पिता तांग सैन को सीधे बुलाना। तांग वुटोंग ने पहली बार इस स्किल का उपयोग किया जब वह पहली बार सात लाख साल की पुरानी सी प्रिंसेस के साथ लड़ाई की। सात लाख साल पुराना सोल बीस्ट seagod प्रिंसेस बहुत पावरफुल है। हो युहाओ और तांग वुटोंग दोनों सी प्रिंसेस के अपोनेंट नहीं है। हुओ युहाओ सीधे तौर पर बेहोश हो गया क्योंकि उसने युद्ध में बहुत अधिक शराब पी ली थी, क्योंकि समुद्र में लड़ना हुओ युहाओ के लिए बहुत अनफेवरेबल है। और सी प्रिंसेस हाई ने तांग वुटोंग पर सबसे मजबूत प्रहार किया, जिसका नाम surge of the heart of the ocean था। यह देखकर हुओ युहाओ की टांग वुटोंग को यह अटैक लगने वाला है, इसीलिए अचानक से वह जाग गया और वह सीधे तांग वुटोंग के सामने आकर खड़ा हो गया। अब यह अटैक सीधे।
हुआ युहाओ को लगने वाला था, लेकिन इसी वक्त तांग वुटोंग ने अपनी नाइन्थ soul स्किल को एक्टिवेट कर दिया, जिसे वहां पर एक विशाल seagod प्रकट हो गया। उनके सामने एक सुनहरा ट्राइडेंट दिखाई दिया। यह झटका ट्राइडेंट पर प्रहार कर रहा है। इस समय एक मायावी हाथ हवा से ट्राइडेंट पर प्रकट होता है। मायावी में से एक का अनुसरण करे आंकड़े भी उभरे। इस स्किल ने सीधे राजा tang san को डोरो महाद्वीप पर टेलीपोर्ट कर दिया। tang san के प्रकट होने के बाद उसने हुओ युहाओ को सीधे पकड़ लिया। Tang Wutong ने हुओ युहाओ को रेत के थैले को फेंकने की तरह खो दिया। उसी समय अशांत समुद्री सतह तुरंत शांत हो गई। tang san का उद्भव तुरंत tang san की उपस्थिति के कारण निराश सी प्रिंसेस हुओ युहाओ और तांग वुटोंग को बचा लिया गया।